Welcome back guys. तो आज की इस वीडियो में मैं तुमको बताऊंगा कैसे ऑटो कैप्शन जनरेट कर सकते हो तुम After Effects के अंदर, वो भी एक क्लिक में। तो अगर तुम Instagram से आ रहे हो तो अभी तक तुम्हें डाउनलोड लिंक मिल चुका होगा स्क्रिप्ट का, और अगर तुम यूट्यूब पे पहली बार देख रहे हो ये वीडियो तो तुम सिंपली मेरा Discord ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे तुम्हें एक एडिटिंग एसेट नाम से सेशन मिलेगा, वहाँ पे फ्री स्क्रिप्ट नाम से एक सेशन मिलेगा, वहाँ पे जाके तुम उसको डाउनलोड कर सकते हो। ऑटो कैप्शन इस फाइल का नाम है। अभी तुम्हें क्या करना है, सिंपली उसको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना, क्योंकि जिप फाइल में रहेगा। जिप फाइल को जब एक्सट्रैक्ट कर लोगे तो तुम्हें ये दोनों फाइल देखने को मिलेंगी। अब जो फर्स्ट फाइल है वो है अपना जावा स्क्रिप्ट, जो कि हमें पेस्ट करना है। अभी यहाँ पे रीडमी फाइल तुम ओपन करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कहाँ पे इसको पेस्ट करना है। साथ ही साथ अगर तुम इसके ऊपर एक कंटेंट बनाते हो या इसको कहीं पे फ्री में अपलोड करते हो तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप मेरे को क्रेडिट दे दो। यहाँ पे मैंने Instagram का जो लिंक है वो डाल के रखा है। अभी तुम्हें क्या करना है, इस फाइल को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे मैं एक नया टैब ओपन करता हूँ। यहाँ पे तुम्हें सी ड्राइव के अंदर जाना है। यहाँ पे तुम्हें प्रोग्राम फाइल पे क्लिक करना है, एडोबी पे, देन तुम्हारा जो भी After Effects का वर्जन है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे सपोर्ट फाइल पे आ जाना है। सपोर्ट फाइल के अंदर आने के बाद तुम्हें एक स्क्रिप्ट वाला फोल्डर मिलेगा और स्क्रिप्ट वाले फोल्डर के अंदर तुम्हें पैनल जो मिलेगा ना, स्क्रिप्ट यूआई पैनल, इसके अंदर इसको पेस्ट कर देना है। मेरा पहले से पेस्ट तो मैं इसको फिर से नहीं करूंगा। अब दूसरा चीज जो है कि तुम्हें ध्यान रखना है कि एडोबी वाले After Effects के अंदर कोई ऑटो कैप्शन का फीचर नहीं देते हैं। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा एक ट्रिक लगा के इसको जनरेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे तुम्हें सबसे पहले इसका एक एस आर टी फाइल बनाना होगा जो कि ट्रांसक्रिप्ट करके बनता है। तो यहाँ पे तुम प्रीमियर प्रो का भी यूज़ कर सकते हो या फिर अदर वेबसाइट का यूज़ कर सकते हो जो कि ट्रांसक्रिप्ट करती हैं। अब मैं तुमको बताता हूँ कैसे। यहाँ पे सबसे पहले हम इन, इसको फाइल को इंपोर्ट करेंगे जो कि हमारा वीडियो है। वीडियो को इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे हम अपना टाइमलाइन पे इसको ड्रैग कर लेंगे। ड्रैग करने के बाद ये सिंपली तुम्हें क्या करना है, इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे ट्रांसक्रिप्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं ट्रांसक्रिप्ट करूंगा तो इसका जो सारा डाटा यहाँ पे आ जाएगा। अब इतना होने के बाद तुम्हें क्रिएट कैप्शन पे आना है और यहाँ पे अक-, अपने अकॉर्डिंग रख लेना है। अभी मैं ज-, यहाँ पे जो भी अपना ड्यूरेशन वगैरह रखूंगा वही ड्यूरेशन मेरे को After Effects में देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैं बिल्कुल वन बाय वन कर लेता हूँ और सिंगल वर्ड पे यहाँ पे क्रिएट कैप्शन कर दूंगा। अब जैसे क्रिएट कैप्शन हो जाता है तो मैं यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, एक्सपोर्ट पे आना है और एक्सपोर्ट पे यहाँ पे एस आर टी फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मेरे पास, अ, पहले ही से एक एस आर टी फाइल थी जो कि डे-, अ, डेस्कटॉप पे मैं फिर से कर लेता हूँ न्यू नाम से और इसको सेव कर लेता हूँ। अब ये तो हो गया पहला तरीका, ठीक है। अब जो दूसरा तरीका है तो तुम्हें यहाँ पे अपने ब्राउजर पे आ जाना है और यहाँ पे डालना है क्लिपचैम्प, ठीक है। क्लिपचैम्प की वेबसाइट पे आ जाना तुमको, यहाँ पे ट्राई फॉर फ्री पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे ही तुम ट्राई फॉर फ्री पे करोगे तो यहाँ पे क्रिएट अ न्यू वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना जो वीडियो है उसको इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के बाद तुम्हें सिंपली इसको ट्रैक करना है टाइमलाइन पर और यहाँ पे तुम्हें क्रि-, ए, क्रिएट कैप्शन वाला एक बटन मिलता है, यहाँ पे ट्राई नाउ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे इसको ट्रांसक्रिप्ट मीडिया पे क्लिक करना है। अभी तुम्हें यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा और तुम्हें यहाँ से अपना डाउनलोड एस आर टी फाइल कर लेना है। अब इतना करने के बाद तुम्हें अपना After Effects ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपना वीडियो को लेकर आ जाना है और यहाँ पे इंपोर्ट एस आर टी फाइल। तो सबसे पहले हम अपना जो, अ, प्रीमियर वाला था उसको इंपोर्ट करेंगे। एक एक वर्ड आएगा अकेला, तो देखना अभी।
तो यहाँ पे तुम्हारा कैप्शन क्रिएट होना स्टार्ट हो चुका है ऑटो पे ही, जो कि तुमने जैसा भी ड्यूरेशन वगैरह सेलेक्ट किया होगा प्रीमियर के अंदर, उसी ड्यूरेशन पे यहाँ पे कैप्शन क्रिएट होंगे। अभी इनको हो जाने देते हैं, उसके बाद एक बार प्ले करके देखेंगे। यहाँ पे हमारे सारे कैप्शन क्रिएट हो चुके हैं, अभी एक बार हम प्ले करके देखते हैं।
One of the best ways to start getting more views on YouTube is by writing better YouTube titles.
नाउ हमारे सारे कैप्शन क्रिएट हो चुके हैं। अब हम एक काम करते हैं, इन सारे कैप्शन को हटा देते हैं, क्योंकि अब हम यहाँ पे वो वाले कैप्शन डालने वाले हैं जो कि हमने क्लिपचैम्प से डाउनलोड किया है। तो अब हम यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं अपनी फ़ाइल जो कि क्लिपचैम्प से हमने डाउनलोड की थी। यहाँ पे तुम्हारे ऑटोमेटिकली सारे कैप्शन जनरेट हो जाएंगे, बट यहाँ पे एक दिक्कत रहेगी कि इनका जो ड्यूरेशन रहेगा वो क्लिपचैम्प के अकॉर्डिंग रहेगा। अब तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे ओपन एडिटर देखने को मिलता है, यहाँ से तुम इसको एडिट कर सकते हो या डायरेक्टली तुम इन पे क्लिक करके भी इसको एडिट कर सकते हो। अब वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब जरूर करके जाना KuldeepMP4 को, और मिलता हूँ एक और नई स्क्रिप्ट के साथ।